जहिन दोस्तों अगर आप बैड खरिदने की सोच रहे हैं या फिर कोई प्लानिंग कर रहे हैं कि आपको बैड चाहिए अपने घर के लिए सिंगल या डबल बैड और यह सोच रहे हैं कि बॉक्स वाला ले या बिगर बॉक्स वाला ले पहले मैं बात करूंगा कि आपको इसके बिदोर बॉक्स के और उसके मैं आपको फायदे भी बताऊंगा मैं उसके बाद मैं बॉक्स वाले की बात करूंगा और दोनों के फायदे और नुक्सान में आपको बताने वाला हो तो पहले हम बिदोर बॉक्स करेंगे इसके फायदे बनते हैं पीजी में अक्सर या फिर गैस्ट आउस या आपको यह होटेल वगारे में आपको विदॉर्ड बॉक्स जादा मिलता है क्योंकि वहाँ पर इस्टोरेज नहीं होते हैं लोग इस्टोर नहीं करते हैं अपना समान और वहलका भी होता है विदॉर्ड बॉक्स वाला इडिया नहीं कि आप उसको कहीं भी ला ले जा सकते और आम से अगर आप किसी फ्लोर पर रह रहे हो तो उसको वहाँ पर चढ़ा भी सकते आप अच्छे से इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी किसी भी तरीके की लेकिन इसमें आप कोई स्पेस निये समान लखने के लिए य इसके में से जो आपके घर में दसबाई दसका रूम है वह इस पेस जो है आप यूज नहीं कर पाएंगे अक्सर क्या होता है कि लोग जो है अपने घर में बैड इसलिए लेते हैं ज्यादा तर 90% लोग इसलिए खरीते हैं क्योंकि वह एक आलमारी के तरह अपने बैड का इ अपने बैड कर सकते हैं तो बॉक्स वाले बैड का ये फायदा है लग दो और लुक्सान इसमें यह होने वाला है कि कि अगर आप किसी फ्लोर पे रह रहे हो ज्यादा ऊचे किसी फ्लोर पे तो वहां पे चड़ाने में थोड़ा सा दिक्कत आता है लेकिन इतना भी दिक्कत नहीं आता है कि आप नहीं चड़ा सकते बिल्कुल आराम से आप सकते हों आपके पास लेवर की अगर आपके साफ है अगर आप किसी फ्लोर पे लेते हैं यह ऐसे बाहर से आप लेवर को बुलाकर आप उसको ऊपर चड़वा सकते हैं तो मैंने आपको पता लिया आपको कि सिंगल बैट और डबल बैट में आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको क्या खरीदना चाहिए कि आपके लिए ज्यादा बैश्ट होगा